हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी। ये मेरा अपना रेसिपी है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा रेसे वाला बन के तैयार होता है। आप इसके रेसे चेक कर सकते हैं और बनाना इतना आसान है। जैसे हम shami kabab बनाते हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है, लेकिन ये रेसिपी ऐसी है कि थोड़ी सी प्रिपरेशन अगर आप पहले करके रख लें तो इसे आप 10 मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं। और अगर आप बिना फ्राई किए इसे स्टोर करके भी रखना चाहें तो रख सकते हैं। तो चलिए इस टेस्टी सी रेसिपी को सबसे पहले शुरू करते हैं। तो मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है और आधा किलो ले लिया है मैंने बड़े का गोश्त है ये। इसे मैंने धो करके अच्छे से पानी इसका निकाल लिया है और इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप देख सकते हैं इसमें एक भी हड्डी नहीं है, हमें हड्डी नहीं लेना है, हमें सिर्फ गोल पीस लेना है। 50 से 60 ग्राम के करीब हमने लिया है मसूर का दाल। इसे मैंने साफ़ करके धो लिया है। धो करके हम इसमें डाल देंगे। इसे सोक करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसमें डायरेक्ट ही डाल देंगे। और अब हम ले लेंगे अदरक और लहसुन। आप देख सकते हैं मैंने कितना अदरक लहसुन लिया है। इसको भी हम इसको डायरेक्ट इसमें डाल देंगे। और 8 से 10 सूखी लाल मिर्चें ली हैं। इसमें मिर्चें थोड़े खुले ही जाते हैं, अगर आप कम डालेंगे तो फ्लेवर बिल्कुल नहीं आएगा, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक भी इसमें थोड़ा खुलता ही जाता है, तो 1 टीस्पून फ़िलहाल मैंने नमक डाल दिया है। कम हो तो हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं। 50 एम एल के करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया है। और बस हम इसे अच्छे से फैला लेंगे, मिक्स नहीं करेंगे, बस इसे थोड़ा सा फैला लेंगे। तो अब हम लिड को लगा देंगे। लिड लगा के हम फ्लेम पे चढ़ा देंगे और इसे अच्छे से 100% नहीं बल्कि दो सौ हंड्रेड परसेंट हम इसे सॉरी दो सौ परसेंट हम इसे पकाएंगे। इसे बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है। तो जब तक गोश्त हमारा पक रहा है तब तक एक मीडियम साइज़ के प्याज को लिया है मैंने, इसे हम ऑमलेट कट में फाइन चॉप कर लेंगे। और 5 से 6 हरी मिर्चें ली हैं, उसको भी हम फाइन चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्याज और मिर्चों को फाइन चॉप कर लिया है। तो अब हम देख लेते हैं आगे क्या करना है। तो एक फ्राई पैन ले लेंगे, उसमें 2 चम्मच के करीब हम तेल डाल देंगे। मैंने सरसों का तेल लिया है। ये रेसिपी सरसों के तेल में बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है, आप ट्राई कीजिएगा। तो इसमें मैंने प्याज और मिर्चा जो काटा है उसको डाल देंगे और इसको सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये सॉफ्ट हो चुका है। तो इसको हम साइड में रखते हैं और अब आते हैं गोश्त की तरफ। गोश्त हमारा गल गया है तो हम चेक कर लेते हैं। लिड को मैंने हटा दिया है और आप देख सकते हैं गोश्त लग रहा है कि गल गया है। फ्लेम को पहले हम ऑन कर देते हैं तो इसमें उबाल आने लगा है और अब हम चेक कर लेते हैं। तो दाल पूरी तरीके से पक चुका है। जो तले में लगा हुआ है उसे हम ऐसे ही रहने देंगे और उसके ऊपर से हम इसे चलाएंगे। अब देख सकते हैं अभी ये बहुत ही लिक्विडी दिख रहा है, लेकिन ठंडा होते होते ये जम जाएगा। तो अब देख सकते हैं गोश्त बहुत ही अच्छे से गल गया है। तो अब हम क्या करेंगे, कलछी लेकर इसको थोड़ा सा हम ऐसे कूट लेंगे, यानी कि पीसेस को हम छोटा-छोटा कर लेंगे कलछी की मदद से। इसमें हम मिक्सी का जार या चॉपर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, हम इसे हाथ से ही करने वाले हैं। ये बहुत ही आसान स्टेप है और इसके सारे रेशे जो है वो बरकरार रहते हैं। तो जिस हमाम दस्ता से हम मसाले कूटते हैं हम उसका इस्तेमाल कर लेंगे और उसी से हल्के हल्के हाथों से हम इसे कूट लेंगे। ध्यान रहे बर्तन ख़राब नहीं होनी चाहिए। अगर आपके पास ऐसी प्रेशर कुकर नहीं है तो आप किसी भी प्लेट में निकाल करके उसको कूट सकते हैं। ये वाला हमाम दस्ता का नहीं है पत्थर वाला, तो आप ऐसी एल्यूमिनियम या स्टील वाला हमाम दस्ता जिससे हम मसाला कूटते हैं उससे आप कूट सकते हैं। या फिर ये दोनों नहीं है तो सबसे सिंपल सी चीज़ है, हमारे पास होती है बेलन। बेलन लेके हम इसको अच्छे से कूट लेंगे। तो जैसे जैसे हमारा गोश्त जो है ठंडा हुआ है, आप देख सकते हैं सभी दाल जो है एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो चुका है। अदरक, लहसुन, मिर्चें सभी चीज़ें अच्छे से इसमें कूट चुका है। तो ये स्टेप बहुत ही आसान है। तो इसे मैंने एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हम इसे एक बार हाथ से अच्छे से मसल लेंगे। जो भी बड़े चंक्स होंगे वो भी अच्छे से टूट जाएंगे। तो आप देख रहे हैं कि कितना बड़ा बड़ा इसमें रेशा जो है वो निकल के आया है, वो भी बगैर मशीन के। तो अब हम इसमें डाल देंगे कुछ चीज़ें, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो जो प्याज और मिर्ची को हमने फ्राई करके रखा था वो डाल देंगे। इससे इसका टेस्ट और क्रंचीनेस दोनों भी बढ़ जाता है। तो ये डालना बिल्कुल भी बिल्कुल ज़रूरी है। और थोड़ा सा डाल लेंगे हरा धनिया का पत्ता और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब आता है सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालने का, जो कि है होममेड गरम मसाला। जो मसाला होम घर में हम बनाते हैं उसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा होता है मार्केट के मुकाबले। एक चुटकी हम डाल लेंगे मीठा सोडा और इसको अच्छे से मसल लेंगे। मीठा सोडा इसलिए मैंने डाला है कि जो कबाब की सॉफ्टनेस है वो बरकरार रहता है। ऊपर से तो क्रिस्पी होगा लेकिन अंदर से बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देगा, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार होगा। तो बहुत ही कड़क हाथों से हमें इसे मसल मसल के एक बार अच्छे से तैयार कर लेना है।
तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपने ये रेसिपी ट्राई किया या नहीं। तो अब हम कबाब का शेप देने वाले हैं। तो मैंने मीडियम साइज़ का शेप दिया है, आप इससे बड़ा भी दे सकते हैं या फिर इससे छोटा भी दे सकते हैं। तो सिंपल सा हमें ऐसे रेगुलर वाला शेप दे देना है। तो जितना हमें चाहिए हम उतना बना लेंगे और बाकी का हम दो दिन तक स्टोर करके एयर टाइट डब्बे में रख करके दो दिन तक हम उसे स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में रख के। तो जितनी ज़रूरत है मैंने फ़िलहाल बना लिया है और सरसों का तेल गरम किया है हाई फ्लेम पे। इस कबाब को फ्राई करने के लिए हमें हाई फ्लेम की ज़रूरत है, बिल्कुल भी लो फ्लेम पे हम इसे फ्राई नहीं करेंगे वरना वो क्रिस्पीनेस, वो कलर नहीं आएगा। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि इसे हमने हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। पहले दो मिनट हम हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे और फिर इसे पलटना शुरू कर देंगे, क्योंकि दो मिनट में ही इसका अच्छा सा कलर आ जाता है। तो यहाँ पे हमारी कबाब जो है वो तैयार हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर और टेक्सचर कितना शानदार बन के तैयार हुआ है। तो अभी मैं इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ऊपर से एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ही ज़्यादा रेशे वाला बन के तैयार हुआ है। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ऑल पे कीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और फैमिली और फ्रेंड्स में भी वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप इस कबाब को मेहमान को भी खिलाएंगे तो वो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।